आज Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर अपने सभी गणित, रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान और जीव विज्ञान के डाउट्स का करो सफाया। बस प्रश्न की फोटो खींचो, एक ही प्रश्न को क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। अभी डाउनलोड करें।
नमस्कार दोस्तों, प्रश्न है प्लाज्मिड P B R three two two में पाए जाने वाले दो प्रतिजैविक जीन के नाम लिखिए। तो दोस्तों, प्रश्न में हमसे कहा गया है कि प्लाज्मिड P B R तीन सौ बाईस में पाए जाने वाले प्रतिजैविक, दो प्रतिजैविक जीन के नाम लिखिए। तो दोस्तों, सबसे पहले हम यह जान लेते हैं कि प्लाज्मिड क्या होता है। ठीक है, तो दोस्तों सबसे पहले हम प्लाज्मिड के बारे में जान लेते हैं। तो दोस्तों जो प्लाज्मिड होता है, क्या होता है? प्लाज्मिड जो होता है, यह जो जीवाणु होते हैं, क्या होते हैं? जीवाणु, उनका अतिरिक्त, ठीक है, क्या होता है? अतिरिक्त कोशिकीय डीएनए होता है। क्या होता है? अतिरिक्त कोशिकीय डीएनए, ठीक है, अतिरिक्त कोशिकीय डीएनए होता है। और अतिरिक्त कोशिकीय डीएनए या प्लाज्मिड जो होता है, इसका उपयोग कहाँ किया जाता है? पुनर्योगज तकनीक में किया जाता है। कहाँ किया जाता है? पुनर्योगज तकनीक में इसका उपयोग किया जाता है। और पुनर्योगज तकनीक को रिकॉम्बिनेंट डीएनए टेक्नोलॉजी के नाम से भी जाना जाता है। तो दोस्तों अब हम देख लेते हैं कि प्लाज्मिड P B R तीन सौ बाईस या प्लाज्मिड P B R three two two में कौन से प्रतिजैविक जीन पाए जाते हैं। किसमें? पी बी आर तीन सौ बाईस में दो प्रतिजैविक जीन, कौन से जीन? प्रति प्रतिजैविक जीन कौन से होते हैं? तो दोस्तों इसमें प्रतिजैविक जीन एक होता है टेट्रासाइक्लिन। क्या होता है? टेट्रासाइक्लिन प्रतिजैविक जीन होता है, ठीक। और एक होता है एम्पीसिलिन। क्या होता है? एम्पीसिलिन रेजिस्टेंट जीन या एम्पीसिलिन प्रतिजैविक जीन इसमें पाए जाते हैं। तो दोस्तों हमारा प्रश्न था कि प्लाज्मिड P B R three three two two में पाए जाने वाले दो प्रतिजैविक जीन के नाम लिखिए। तो दोस्तों हमने देखा कि प्लाज्मिड क्या होता है। तो, तो प्लाज्मिड जो होता है यह जीवाणु का अतिरिक्त कोशिकीय डीएनए होता है, जिसका उपयोग पुनर्योगज तकनीक में किया जाता है। और प्लाज्मिड P B R three two two में पाए जाने वाले प्रतिजैविक जीन कौन-कौन से हैं? टेट्रासाइक्लिन और एम्पीसिलिन। तो दोस्तों आशा करता हूँ यह उत्तर आपको समझ में आया होगा। धन्यवाद।
कक्षा छठी से बारहवीं से लेकर NEET, I I T, JEE वो एडवांस के लेवल तक एक करोड़ से ज्यादा छात्रों का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp करें अपने सारे डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।